हेलो फ्रेंड्स, ये रुक्मिणी का प्लांट है, इसे IXORA भी कहते हैं। ये फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होता है और गुच्छों में निकलता है। रेड, मैरून, वाइट और येलो, ये कलर मैंने देखा है। और ये देखिए, इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं। और एक बार अगर इसका फ्लावर आ जाता है तो कम से कम आठ दस दिन, बारह दिन तो आराम से रहता है। ये काफ़ी दिन खिलते रहता है और काफ़ी खूबसूरत भी दिखता है। ये देखिए, कभी काल तो ऐसा भी होता है कि पत्तियाँ नहीं दिखती है और फ्लावर दिखते हैं। ये कितना खूबसूरत है देखिए। ये सन लविंग प्लांट है। इसको कम से कम दिन में, एक दिन में इसको छः सात घंटे का धूप ज़रूर चाहिए। देखिए, और ये नीचे लगा हुआ प्लांट है, ये बहुत कितना खूबसूरत है देखिए, देख रहे हैं। मेरे पास भी वाइट, येलो और ये रेड कलर है। मगर जब इसी एक जेर, IXORA को हम पॉट में लगा देते हैं तो इसकी बहुत बड़ी समस्या हो जाती है, क्योंकि पॉट में जब हम लगाते हैं तो एक न्यूट्रिशंस की मात्रा इनकी बहुत कम हो जाती है। और ये देखिए, देख रहे हैं, इनके पत्ते देखिए पीले हो गए हैं, फ्लावर्स हालांकि आ रहे हैं, ये देखिए छोटे हो गए हैं, लेकिन हाँ इनकी पत्तियां देखिए पीले दिख रहे हैं, जबकि IXORA का पत्तियां जो होती है वो बिल्कुल ग्रीन होती है, येलो लिए हुए नहीं होती, मगर इसके येलो हो चुके हैं। इसका मतलब है कि इसको न्यूट्रिशंस की कमी हो गई है। ये फ्लावरिंग प्लांट है और इसको वैसे भी न्यूट्रिशंस बहुत चाहिए। और बहुत दिन से बारिश हो रही है हमारे यहाँ, तो मैंने भी इसको न्यूट्रिशंस दिया नहीं है, इसलिए इसमें देखिए कमी हो गई और ये येलो हो गया। तो मैंने भी सोचा कि चलिए आप लोगों को भी शायद ये प्रॉब्लम होती होगी, क्योंकि हम गार्डनर की बहुत सारी ये प्रॉब्लम होती है, बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम होती है। तो ये क्यों हो गई? क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट है और इसको एसिडिक सॉइल चाहिए और इसके सॉइल में एसिडिक की मात्रा कम हो गई है इसके लिए। और IXORA में एक ये भी प्रॉब्लम होती है, इसकी सॉइल का पीएच जैसे ही बढ़ता है इसकी जड़ें जो है वो न्यूट्रिशंस लेना बंद कर देती है। तो इसकी जड़ों में मैग्नीशियम, आयरन, नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। और जब इसकी सॉइल एसिडिक नहीं रहती है तो ये पीली पड़ने लगते हैं।
देखिए, देख रहे हैं। तो आज मैं इसको यही बताऊंगी कि इसको क्या करना चाहिए। जब येलो हो गया है तो इसको क्या करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले तो ये सन लविंग है, इसको चाहिए ही चाहिए छः आठ घंटे का धूप, तो इसको धूप दीजिए और मंथ में कम से कम इसको फर्टिलाइज कीजिए। मस्टर्ड केक हो गया, नीम केक हो गया, पानी में घोल करके ज़रूर देना चाहिए। लेकिन मैं आज आपको जो फर्टिलाइज़र बताऊंगी वो अलग ही है। देखिए, मैंने यहाँ पर, हालांकि आप दीजिएगा इसको मस्टर्ड केक दीजिए, नीम केक दीजिए, बर्मी कंपोस्ट दीजिए, गोबर का खाद दीजिए। इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र मतलब हर मंथ में इसको देना ही चाहिए। इस तब ये जा कर के हेवी फ्लावरिंग करता है, क्योंकि इसकी सॉइल जो है एसिडिक होनी चाहिए। जैसे ये हो गया ना अपना उड़ गुड़हल हो गया, हिबिस्कस हो गया, हिबिस्कस हो गया, IXORA हो गया, मतलब जो भी हेवी फ्लावरिंग करता है उसको एसिडिक सॉइल चाहिए। तो इसको एसिडिक बनाने के लिए आप ये कीजिए, इसको वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए, नीम का खली दीजिए, ये देते रहे। मस्टर्ड केक तो इसके लिए बहुत ही अमृत के समान है, इसको मस्टर्ड केक ज़रूर चाहिए। फर्टिलाइज़र दीजिए, लिक्विड देते रहिएगा। लिक्विड इसका मैंने देखा है कि ज़्यादा अच्छा रहता है। देखिए, देख रहे हैं। तो इसका इलाज कैसे करेंगे आज मैं आपको यही बताऊंगी। आपको देना है तो इसमें मस्टर्ड केक दे सकते हैं, नीम केक दे सकते हैं, बर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। और सबसे अगर इजी है तो आप ये जो नींबू होते हैं ना, नींबू को दो तीन दिन पानी में डाल दीजिए और उसके पानी को डाल दीजिए, तो ये भी इसका जो एसिडिक है ना वो ख़त्म हो जाता है और अच्छा रहता है। एक्चुअली मैं ये चीज़ें कर चुकी हूँ और ये मेरा अनुभव है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। लेकिन मैं आज इसका इलाज कैसे करूँगी ये आपको मैं अलग तरीके से बताऊँगी। इसके लिए मैं यूज करूँगी green stick. Green stick जो होता है वो सारे न्यूट्रिशंस उसमें हो जाते हैं और बहुत ही इजी होता है। जैसे हमें कभी कल मन करता है कि मेरे फ्लावर सुंदर भी रहें और बहुत खिले भी और हम कुछ करें भी नहीं। कभी कल होता है कि नहीं होता है? आपके साथ होता है कि नहीं? मेरे साथ तो ये बहुत होता है। तो मैंने रिसर्च किया और इसके बाद देखिए ये green stick निकाला। ये green stick जो है ना, अमेजन पर इजीली मतलब ऑनलाइन मिल जाता है। ये पेड नहीं है, मेरा ये अनुभव है। ये मत सोचिएगा कि मैं इसका प्रचार कर रही हूँ, इसका एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ। ये मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसको लगाने का तरीका है कि सॉइल को आप पहले मिट्टी को कुड़ाई कर दीजिए। मिटाई, मिट्टी को जो है ना एकदम लूज कीजिए और इसके बाद देखिए एक स्टिक को इसमें डाल दीजिए। एक प्लांट के हिसाब से, जैसे ये मेरा छोटा प्लांट है तो मैं इसमें एक डालूँगी और मिट्टी के नीचे दबा दीजिए। अब जब जब इसको पानी दीजिएगा, ये स्लो न्यूट्रिशंस देता है, स्लो फर्टिलाइज का काम करता है। इसके लिए भी ये इजीली दो महीने पर एक बार दीजिए, इसको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और मिट्टी में इसको डाल दीजिए। मैं एक्चुअली बहुत सारे प्लांट्स पर ये किया है एक्सपेरिमेंट और सच पूछे तो मेरे प्लांट्स बहुत ही अच्छे रह रहे हैं। तो मैंने सोचा कि चलिए आज आप लोगों के साथ भी ये शेयर कर लेती हूँ कि green stick का यूज कीजिए, ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और वेरी इजीली हो जाता है। मेरा, मुझे बहुत अच्छा लगता है नए नए चीज़ों का यूज करना, तो ये भी मैंने यूज किया है और एक प्लांट पर क्या, IXORA पर ही मैंने प्लांट पर यूज किया है और वो सक्सेस भी रही हूँ। तो मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों के साथ ये शेयर करती हूँ। green sticks आपको ऑनलाइन है, ऑनलाइन भी है और शायद नर्सरी में भी मिल जाए, लेकिन मैंने तो ऑनलाइन मंगाया था और बहुत इजी है। एक बार सॉइल को लूज कीजिए और इसके बाद इसको डाल दीजिए, बड़ा ही इजी प्रोसेस है और बहुत ही अच्छा लगा। तो देखिए ये मैं वन मंथ पहले इसको की थी और ये देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी अच्छी हो गई है, ग्रीन भी हो गई है और खूबसूरत भी हो गई है। तो सोचा कि चलिए आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी ग्रीन हो चुकी है। मैंने इस प्लांट को कट कर दिया है क्योंकि जब भी हमें हैवी फ्लावरिंग लेना होता है ना तो उसको कट कर देना चाहिए। तो एक तो बुशी भी हो जाएगा और नए नए फ्लावर निकलेंगे। और ये देखिए इसकी सॉइल कैसी है, देखिए, देख रहे हैं। तो आप भी अपने प्लांट पर नए नए चीज़ों को खोजिए, रिसर्च कीजिए और इनका एक्सपेरिमेंट कीजिए, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए मुझे लगता है कि ये थोड़े ही दिन में फ्लावर भी देगा क्योंकि छोटा-छोटा इसके फ्लावर निकल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक से मेरा बहुत कुछ हो जाता है, बहुत मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं काम अच्छा करूँगी। देखते जाइए। Thank you for watching.